So hey everyone, this is Diksha and welcome back to PTS CAD expert. So guys, आज के इस वीडियो में आप कैसे sketchup के अंदर स्ट्रीट डिज़ाइन कर सकते हैं with the help of Google Earth हम कवर करने वाले हैं। कंप्लीट प्रोसेस को हम यहाँ पे देखेंगे कि कैसे आप कंपोनेंट ब्राउज़र का use करते हैं, Google Earth के थ्रू हम कैसे साइट की लोकेशन को ट्रेस करते हैं, टेरेन आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको आज की वीडियो में समझाने वाली हूँ। सो मेक श्योर आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए एंड अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। एंड अगर आप sketchup को प्रोफेशनली सीखना चाहते हैं तो कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेक श्योर आप कोर्स को एक दफ़ा चेकआउट ज़रूर कीजिए। So without wasting our time let's get started. So किसी भी लैंडस्केप को डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले आपको किसी लोकेशन को फाइंड आउट करना होता है एंड सबसे बेस्ट एंड इजी तरीका है लोकेशन को फाइंड आउट करने का कि आप Google Earth प्रो का use करें, बिकॉज़ यहाँ पे ना सिर्फ आपको यहाँ पे उसकी लोकेशन दिखेगी, इवन उसके साइट डिज़ाइनिंग, लैंडस्केपिंग किस तरीके से की गई है, लेवल्स क्या है, किस तरीके का वेदर होता है, कैसा सन बिहेव करता है, मतलब पूरा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो सबसे पहले आपको जिस लोकेशन को फाइंड आउट करना है आपको उसकी कोऑर्डिनेट्स को ढूंढना होता है एंड कोऑर्डिनेट ढूंढने का सबसे ईजी एंड सिंपलेस्ट मेथड है कि आप गूगल मैप का use करें। सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल मैप को ओपन कर लेना है और ये देखिए आप कंप्लीट आपको यहाँ पे गूगल मैप मिल जाता है। तो जिस भी लोकेशन को फाइंड आउट करना है, फॉर एग्जांपल मुझे वाइट हाउस के नियर कोई चाहिए तो मुझे करना क्या होगा, सिंपली यहाँ पे जाना है एंड यहाँ से मुझे सर्च करना है वाइट हाउस। ठीक है, ये जस्ट हम एक एग्जांपल के बतौर ले रहे हैं। जो भी लोकेशन आप यहाँ पे फाइंड आउट करना चाहते हैं उस लोकेशन को आपको यहाँ पे सर्च करना है। तो देखिए आपका लोकेशन यहाँ पे आ गया है। अभी फॉर एग्जांपल इसके आसपास को कोई एरिया हम सर्च कर लेते हैं, जैसे दस वन, इस एरिया को आपको कैप्चर करना है। तो लोकेशंस को कैप्चर करने के लिए आपको करना क्या होता है, जितने भी लोकेशंस आपको यहाँ पे दिख रहे हैं उनमें से किसी भी लोकेशन के पास आप जाइए, सिंपली आपको वहाँ पे राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आपको उसकी सभी लोकेशंस मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको उसके कोऑर्डिनेट्स मिल जाएंगे, डायरेक्शंस मिल जाएंगी। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे आपको जो कोऑर्डिनेट्स मिले हुए हैं उन कोऑर्डिनेट्स को आपको सिंपली सेलेक्ट करना है। जैसे आप यहाँ पे इसे सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ पे आपके कॉपी हो जाएंगे। कॉपी करने के बाद आप यहाँ पे शिफ्ट करेंगे Google Earth के ऊपर एंड यहाँ पे आपको सर्च बार के अंदर उन लोकेशंस को टाइप करना और सिंपली आप यहाँ से एंटर करेंगे। ठीक है, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो लोकेशन है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये पर्टिकुलर लोकेशन रहेगी जिसके ऊपर हमें वर्क करना है, दिस वन। देन हमें क्या करना होगा, यहाँ पे थ्री डी के अंदर देखने के लिए आपको यहाँ पे एक सिंबल मिलेगा, सिंपली आपको इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से प्लेस कर देना है।
ठीक है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका कंप्लीट थ्री डी जो रहेगा वो आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगा। जितनी भी चीज़ें हैं वो आप यहाँ से इन डेप्थ देख सकते हैं कि किस तरह की साइट है, कैसे यहाँ पे सब चीज़ें बिहेव करेंगी। ठीक है, फॉर एग्जांपल इसी साइट को आपको कॉपी करना है, कोऑर्डिनेट्स मैंने ऑलरेडी कॉपी किए हुए हैं, देन आपको sketchup विंडो पर शिफ्ट करना है। एंड विंडो पर शिफ्ट करने के बाद हमें उस लोकेशन की जो साइट है वो हमें यहाँ पे प्लेस करनी है। तो वो किस तरह से हम करते हैं, आपको सिंपली फाइल टैब पे जाना है, यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा Geolocation एंड यहाँ से आप किसी भी लोकेशन को ऐड कर सकते हैं। तो आपको ऐड लोकेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड जो लोकेशन हमने यहाँ पे Google Earth या फिर हम कह सकते हैं कि गूगल मैप के थ्रू आपने कॉपी किया है, उस लोकेशन को आप यहाँ पे सिंपली ऐड करेंगे। तो जैसे आप यहाँ पे Geolocation को ओपन करते हैं, ये पूरा टैब आपको विजिबल हो जाता है। तो यहाँ पे सर्च बार के अंदर सेम जो कोऑर्डिनेट्स है आप उन्हें यहाँ पे पेस्ट करेंगे एंड सिंपली आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। तो एंटर करते ही वही सेम लोकेशन आपके यहाँ पे ओपन हो जाती है। एंड देन हमें क्या करना है, यहाँ पे रीजन को सिलेक्ट करना है। तो इस पर्टिकुलर रीजन पे आपको वर्क करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपको एक सिलेक्ट रीजन का ऑप्शन मिलेगा, आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ठीक है प्रोवाइडर आप चूज़ कर सकते हैं, डिजिटल ग्लोब आपको मिलेगा और हाई रेजोल्यूशन नियर मैप मिलेगा। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ डिजिटल ग्लोब का, तो आप इसे सेलेक्ट करेंगे और कुछ इस तरीके से यहाँ पे आप उस लोकेशन को, उस रीज़न को आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे एंड देन आपको यहाँ से इंपोर्ट करना है। डिपेंड करता है कि कितना बड़ा साइट आपने चूज़ किया, उसी के अकॉर्डिंग जो आपकी साइट होगी वो आपकी sketchup के अंदर इंपोर्ट हो जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। ठीक है, इतना करने के बाद यहाँ पे देखिए आपको एक और ऑप्शन, बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाता है जो कि है फाइल टैब पे आप जाएंगे एंड यहाँ से अगर आप Geolocation के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे शो टेरेन का ऑप्शन मिलेगा। ये क्या करेगा कि कैसा आपका जो सरफेस है वो किस तरह से बिहेव कर रहा है, वो एज इट इज़ सरफेस आप देख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि हम सैंड बॉक्स के थ्रू करते हैं ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड कर देता है। तो अभी के लिए मैं इस ऑप्शन को यहाँ पे ऑफ रखूँगी। ठीक है, इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे बिकॉज काफ़ी सारे मॉडल्स हैं एंड आपने यहाँ पे सर्च भी किया कि काफ़ी मैक्सिमम जो मॉडल्स हैं वो आपको यहाँ पे थ्री डी के अंदर मिले हुए हैं। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्टली इन्हीं मॉडल्स का यूज़ करेंगे। एंड यूज़ आपको कैसे करना है जो कि बहुत सिंपल रहेगा, आपको सिंपली यहाँ पे चले जाना है एंड बिकॉज, uh, जो कंपोनेंट ब्राउज़र है वो डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिफ़ॉल्ट वे पे जाएंगे एंड यहाँ से आपको कंपोनेंट को चूज़ करना है। इन केस अगर आपको ये जो ऑप्शन है वो यहाँ पे विजिबल नहीं होता है तो आपको करना क्या है, विंडो टैब में जाना है, डिफ़ॉल्ट वे के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आप चूज़ करेंगे कंपोनेंट्स। अगर ये अनटिक होगा तो आपको यहाँ पर ये विजिबल नहीं होगा एंड अगर ये ऑप्शन यहाँ पे विजिबल नहीं है तो आपको सिंपली इस पर टिक करना है।
टिक करने के बाद ये आपको यहाँ पे मिल जाता है। अभी देखिए उस पर्टिकुलर लोकेशन को आपको कैसे फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे देखिए ये आपको इन मॉडल की कैटेगरी मिल रही है, इसी के जस्ट साइड में आपको एक छोटा सा ट्रायंगल मिला होगा, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नियर बाय मॉडल्स, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस ऑप्शन में क्लिक करेंगे जितने भी मॉडल्स यहाँ पर अवेलेबल रहेंगे वो सभी मॉडल्स आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। तो आपको सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ड्रैग करके लेके आएंगे तो आपका जो मॉडल है वो यहाँ पे सिंपली डाउनलोड हो जाएगा। और एक और चीज़ आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि जो पोजीशन होगी वो भी यहाँ पर एग्जैक्ट रहेगी, ठीक है। शेडोज़ वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं, because ये मॉडल है, अगर आप यहाँ पे Google Earth पे जाते हैं और आप देख सकते हैं ये एज it is जो मॉडल होगा आपको यहाँ पे इम्पोर्ट हो जाएगा, ठीक है। लोकेशन वगैरह सब चीज़ें बिल्कुल परफेक्ट हैं, तो आपको कुछ भी चीज़ चेंज करने की यहाँ पे नीड नहीं रहेगी इस तरीके से, ठीक है। इसी के अलावा जैसे एक और मॉडल हमारे पास है तो आप इसको ड्रैग करके लेके आएंगे एंड यहाँ पे आपको इसे इंपोर्ट कराना है। ये देख सकते हैं ये वाली जो बिल्डिंग है ये भी आपको मिल गई है यहाँ पे, दिस वन, ठीक है। इसी के साथ में जो बिल्डिंग आपको मिली है इसी के साथ में आपको एक ब्लैक एंड वाइट कलर का मैप भी मिलेगा, तो वो आप सिंपली सेलेक्ट करके इस लोकेशन को मैं यहाँ से डिलीट कर रही हूँ इस तरीके से, ठीक है। एंड सबसे बेस्ट ऑप्शन पता है आपको यहाँ पे क्या है कि जितनी भी शेडोज़ वगैरह होंगी ना वो भी यहाँ पे आपको कंट्रोल्ड मिलेगी, ठीक है। तो शेडोज़ को चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, सेम यहाँ पे आपको शेडोज़ का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उन शेडो को ऑन करने के लिए आप इस ऑप्शन को यहाँ पे ऐड करेंगे, ठीक है। तो जैसा भी आप यहाँ पे टाइम चूज़ करते हैं उसी टाइम के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक्चुअली में जो शेडोज़ यहाँ पर विजिबल थी जिस टाइम ये फ़ोटो यहाँ पे कैप्चर की गई है उसी के अकॉर्डिंग जो शेडोज़ हैं वो यहाँ पे आपको मिल रही हैं। वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं कि मंथ क्या है एंड टाइम क्या है, तो आप यहाँ पे एग्जैक्टली उस टाइम को भी मैच कर सकते हैं जिस टाइम के अंदर इस फोटो को यहाँ पे कैप्चर किया गया है, कुछ इस तरीके से, तो बिल्कुल सेम तरीके से यहाँ पे वर्क करती है। देन मैं यहाँ पे इसे स्टॉप करूँगी, शेडोज़ को ऑफ करूँगी। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे मॉडल्स हमारे पास यहाँ पर ऐसे हैं जिनकी जो मॉडलिंग है वो यहाँ पे प्रॉपर नहीं की गई है, मतलब वो सभी मॉडल्स आपको थ्री डी वेयर हाउस में नहीं मिलेंगे। तो उस केस में हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे उस तरीके के डमी ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। डेफिनेटली वो आपको इस तरह के मॉडल्स नहीं मिलेंगे बिकॉज हमें उन्हें लिमिटेड टाइम के अंदर हमें उन्हें कंप्लीट करना होता है। तो जस्ट आपको करना क्या है, जो आपको यहाँ पे मॉडल्स विजिबल हैं Google Earth के ऊपर आपको डेफिनेटली मिल जाएंगे कि किस तरीके के मॉडल हैं, है ना। तो आप यहाँ पे उन्हें कैप्चर कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, आप देख सकते हैं जैसे कुछ इस तरीके के मॉडल्स यहाँ पर प्लेस हो रहे हैं। तो, तो यहाँ पे जैसे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ हट टाइप का शेप है, यहाँ पे कुछ इस तरीके की बिल्डिंग है। तो जस्ट आपको करना इतना है कि आपको वेयर हाउस पे जाना है और उस तरीके की बिल्डिंग्स को सर्च करना है, because as it is building को बनाने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो हम इस तरह के मॉडल्स का तो डमी ऑब्जेक्ट को यूज़ करेंगे जिसे हमें सिर्फ बनाना है और सिर्फ हमें एक्सट्रूड करना है, ठीक है। या फिर आप क्या कर सकते हो, इसी तरीके के ऑब्जेक्ट्स को, हाउसेस को सर्च कर सकते हो वेयर हाउस के अंदर एंड देन सिंपली आपको यहाँ पे प्लेस करना है। इन केस अगर आप उन डमी ऑब्जेक्ट्स को बनाना चाहते हैं, बिकॉज एट द एंड क्योंकि जितने बिल्डिंग्स हमें मिल रही हैं उन्हीं का यूज़ हम डायरेक्टली करेंगे, बट बाकी जो बिल्डिंग्स हैं उनका आपको क्रिएट करना होगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पे लाइन कमांड को एक्टिव करना है, एल आप प्रेस करेंगे एंड यहाँ पे देखिए अगर आपकी एक्सेस जो है वो यहाँ पे मैच कर रही हैं, जो कि राइट नाउ हमारे यहाँ पे वर्क हो रही है, तो, तो आप डायरेक्टली कर सकते हैं। लेकिन इन केस अगर आपकी एक्सेस मैच नहीं करती हैं, फॉर एग्जांपल इस पोर्शन के अंदर आप बनाना चाहते हैं, है ना, तो ये देखिए थोड़ा सा एक्सेस के अंदर यहाँ पे चेंजमेंट है, तो आप यहाँ पे एक्सेस टैब जो है उसका यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, आप अपनी एक्सेस को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इस मॉडल के अकॉर्डिंग आपको करना है तो आपको यहाँ पे इस ऑप्शन पे चूज़ करना है, क्योंकि ये ऑप्शन का यूज़ भी आपको आना चाहिए, बिकॉज बहुत सारे जो लोकेशंस होंगी वो ऐसी होंगी जहाँ पे आपकी red axis, green axis and blue axis definitely work नहीं करेंगे, तो हमें एक्सेस को अपने अकॉर्डिंग अरेंज करना होगा। तो जैसे इस एक्सेस के अकॉर्डिंग मुझे रेड एक्सेस चाहिए तो मैं यहाँ पे सिंपली क्लिक करूँगी एंड देन मैं यहाँ पे रेड एक्सेस को डिफाइन करूँगी। फॉर एग्जांपल दिस वन, थोड़ा सा मैंने टिल्ट किया एंड ये मेरे यहाँ पे ग्रीन एक्सेस होगी। तो आप डिफाइन जैसे ही करते हैं, अभी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि रेड एक्सेस आपकी कैसे यहाँ पे वर्क कर रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना जस्ट इतना है, इस तरीके से जो मॉडल्स रहेंगे हमारे, अभी ग्रीन एक्सेस थोड़ी सी चेंज है, तो सेम कमांड का हम यूज़ करेंगे यहाँ पे एक्सेस कमांड का। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, रेड एक्सेस को डिफाइन करेंगे एंड कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे ग्रीन को डिफाइन करेंगे। देन लाइन कमांड ले लीजिए और यहाँ पे आपको इसके अकॉर्डिंग मॉडल के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको इसे ट्रेस कर लेना है। जैसे आपको यहाँ पे मॉडल ट्रेस हो जाता है, आप यहाँ पे पी को प्रेस करेंगे प्रेस पुल कमांड के लिए, यहाँ से आप उसमें हाइट ऐड करेंगे। अभी हाइट जो होगी वो आपको Google Earth पे चेक करनी होगी कि किस कितनी हाइट रहेगी, कितना मॉडल आपका रहने वाला है, ठीक है। तो थोड़ा सा कहीं दूर आई थिंक ये मॉडल है हमारा वाइट वन, तो यहाँ पे हम एक्टिव करेंगे डेफिनेटली थ्री डी इमेज को, स्ट्रीट व्यू का आप एक्टिव करेंगे। यहाँ पे आप इसे प्लेस कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मॉडल की हाइट है ये अप्रोक्स आपकी ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव फीट के समथिंग रहेगी, ठीक है। टेन फीट का हम ये मान लेते हैं, टेन फीट का ये रहेगा and approx five to six feet आपकी ये रहेगी, ठीक है। तो आपको करना क्या है, sketchup पे चले जाना है। यहाँ से आप पी को प्रेस करेंगे प्रेस पुल कमांड के लिए एंड यहाँ से आप इसमें हाइट ऐड करेंगे। ट्वेंटी टू फीट मैं इसकी हाइट दे रही हूँ जो कि बिल्डिंग हाइट रहेगी एंड जो मेरा यहाँ पे हिप रूफ रहेगा वो मैं यहाँ पे अप्रोक्स इसको फाइव टू सिक्स फीट लेके चलूँगी। आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे ब्लू एक्सिस को आप लॉक करेंगे एंड यहाँ से आप फाइव फीट या फिर सिक्स फीट आपकी तरफ मूव करेंगे। सिंपली पूरे पोर्शन को आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ से आपको उसे ग्रुप में कन्वर्ट कर देना है। तो इस तरह की बेसिक बिल्डिंग्स जो रहेंगी उसे आपको बना लेना है। अभी काफ़ी दफ़ा जो इमेजेस होंगी वो आपको बिल्कुल एग्जैक्ट इसी तरह की नहीं मिलेंगी, दैट्स वाई मैं आपको प्रेफर करूँगी कि आप यहाँ पे यूज़ करें वेयर हाउस का। Now one one important thing कि अगर आपको कोई भी मॉडल, जैसे दिस वन, ये जो मॉडल है हमारा, ये हमारी Google Earth के अंदर अवेलेबल है, ठीक है। तो अगर आप इस पर्टिकुलर मॉडल को लेके जाना चाहते हैं, शिफ्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे देखिए आपके पास इमेज अवेलेबल है। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको उस मॉडल को सर्च कर लेना है। जैसे ये मॉडल आपके पास अवेलेबल है, ये मॉडल, मतलब मैक्सिमम आपको सभी मॉडल्स यहाँ पे मिल जाएंगे। ये हमें डायरेक्टली मिल ही गया वेयर हाउस के अंदर से, तो इसे आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। बट जैसे इस मॉडल को आप बनाना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले हम यहाँ पे उस मॉडल की तरफ मूव करेंगे, जैसे दिस वन, ठीक है। मॉडल के पास जाने के बाद आपको यहाँ पे चूज़ करना है फाइल टैब को एंड यहाँ पे आपको एक सेव का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है, जहाँ से आप डायरेक्टली इमेज को सेव कर सकते हैं। तो आपको इमेज के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ से आप प्लस का जो ऑप्शन है यहाँ पे बढ़ाएंगे इस तरीके से एंड यहाँ से आपको क्या करना है, इमेज को सेव करना है। तो यहाँ पे चले जाइए file tab, image and save image के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेव इमेज। कितने रेजोल्यूशन में आप करना चाहते हैं, यहाँ से आप रेजोल्यूशन को सेट कर सकते हैं। सो फॉर एग्जांपल थ्री के के अंदर आपको करना है तो आपको सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है एंड क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे सेव इमेज पे क्लिक करेंगे एंड जहाँ पे आप इसे सेव करना चाहते हैं।
एंड यहाँ पे आप सिंपली से सेव करेंगे। So within some time maybe one to two minutes ये जो इमेज होगी आपकी यहाँ पे वो सेव हो जाएगी। देखिए आपकी इमेज सेव हो गई है। इमेज को सेव करने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे आप अपने sketchup मॉडल पे मूव करेंगे एंड देन हम यहाँ पे ये जितने भी मॉडल्स हैं इसको हम यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे अलग से, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर फाइल को हम यहाँ पे रहने देंगे और एक न्यू फाइल आपको यहाँ पे ओपन कर लेनी है। एंड जो हमारा मैप है इस मैप को सिंपली आप यहाँ पे कंट्रोल एंड सी के साथ कॉपी करेंगे ताकि एग्जैक्ट लोकेशन पे जो न्यू लोकेशन हमारे यहाँ पे बनेगी उसी लोकेशन पे आप यहाँ पे इसे पेस्ट कर सकें। सो, इसके अंदर हमें बनाना है यहाँ पे इसे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे फाइल टैब पे जाना है, यहाँ से आपको इंपोर्ट करना है एंड जो फाइल आपकी थी यहाँ पे उस फाइल को आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से। यहाँ पे आपको सिंपली से इंपोर्ट करना है, ठीक है। क्या साइज़ होगा, साइज़ आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। देन आपको यहाँ पे क्यू को प्रेस करना है, यहाँ पे आप इसे 90 डिग्री रोटेट करेंगे, ठीक है। और हमारी जो एक्सेस होगी उसे हमें इसके अकॉर्डिंग अरेंज करना है। तो आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे एक्सेस टैब के ऊपर एंड यहाँ से आपको दो एक्सेस को डिफाइन करना है। तो यहाँ पे हम जो हमारी ब्लू एक्सेस होगी वो कुछ टॉप की तरफ ऐसे रहेगी एंड ग्रीन एक्सेस को मैं यहाँ पे कुछ इस पोजीशन पे डिफाइन कर दूँ ताकि मैं जितने भी एक्सेस है यहाँ पे उसको डायरेक्टली कंट्रोल कर सकूँ। इन दोनों मैप को आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आपको इसे ग्रुप में कन्वर्ट कर देना है, ठीक है। मेक श्योर आप इस ग्रुप को यहाँ से लॉक कर दें। फिर सिंपली आप यहाँ पे लाइन लेंगे एंड इसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, यहाँ पे इसे ट्रेस करते चले जाना है।
नेक्स्ट में क्या करना है, जितने भी मॉडल्स हैं इन सभी मॉडल्स की मैं यहाँ पे कॉपी ले लूँ। तो मैं ओवरऑल को सेलेक्ट करूँगी, यहाँ पे मैं इसकी कॉपी लूँगी एंड इन सभी ऑब्जेक्ट को मैं यहाँ पे एक डिफरेंट लेयर के अंदर ऐड करूँगी। तो यहाँ पे आपको टैग्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे तरीके के लेयर्स हैं, ठीक है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे एक न्यू लेयर को क्रिएट करना है जो कि हमारी होगी बेस मॉडल। सेव करेंगे हम इसे और जितने भी कंपोनेंट्स हैं आप इसे यहाँ पे चेंज कर देंगे बेस मॉडल के अंदर, ठीक है। ये बाकी जितने भी कंपोनेंट्स होंगे आप इसे सेपरेट लेयर में रख सकते हैं, बट ये कंपोनेंट आपके बेस मॉडल के अंदर रहेंगे। बाकी जितने भी कंपोनेंट्स हैं आपको उन्हें सिंपली सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आप इसे राइट क्लिक करेंगे और सिंपली आप इसे एक ग्रुप में कन्वर्ट करेंगे और यहाँ से आप इसे हाइड कर देंगे। इसके बाद आपको करना क्या है, जितने भी आपको कंपोनेंट्स दिख रहे हैं, बिकॉज मे बी ये कंपोनेंट के अंदर कन्वर्टेड हो सकते हैं, तो मेक श्योर जैसे ये कंपोनेंट के अंदर है तो मेक श्योर आप इसे मेक यूनिक कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से जितने भी मटेरियल्स है उसको यहाँ से आपको रिमूव कर देना है, बिकॉज हम यहाँ पे बेस मॉडल क्रिएट करने जा रहे हैं। तो उसके लिए आपको करना है कि मटेरियल्स टैब में जाना है एंड यहाँ से आप डिफ़ॉल्ट मटेरियल को चूज़ करेंगे और सिंपली आपको इसे अप्लाई कर देना है। इससे क्या होगा, जितने भी रिवर्स फेस होंगे वो हमें यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। तो बस करना आपको इतना ही है, यहाँ पे आपको सभी मॉडल्स को सिलेक्ट कर लेना है एंड वन बाय वन करके जितने भी मॉडल्स आपको मिल जाते हैं या फिर आप इन्हें क्रिएट करते हैं तो आपको उनके अंदर से जो मटेरियल्स हैं उनको यहाँ पे रिमूव कर देना है।
आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि काफ़ी सारे पॉइंट्स ऐसे हैं जहाँ पर आपको एजेस विजिबल नहीं हो रही है, जो कि आपके एक्चुअल मॉडल के थोड़ा सा डाउन साइड है। तो आपको करना क्या है, उनमें सभी को सिलेक्ट कर लेना है एंड राइट क्लिक करके आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा इंटरसेक्ट फेसेस। तो आपको उस ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको विद मॉडल या फिर विद कॉन्टेक्स्ट सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो विद कॉन्टेक्स्ट पे नहीं वर्क कर रहा है तो हम यहाँ पे इसे यूज़ करेंगे इंटरसेक्ट फेसेस विद मॉडल। तो यहाँ पे आपकी जो एजेस होंगी वो भी यहाँ पे परफेक्टली ड्रॉ हो जाएंगे। एंड सिमिलरली आपको इस मॉडल के अंदर करना है, राइट क्लिक करना है इंटरसेक्ट विद मॉडल। इसकी हेल्प से क्या होता है कि जो एजेस होती है वो आपको परफेक्टली विजिबल होती है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, यहाँ पे कंप्लीट एरिया के अंदर आपको जो रोड है वो आपको यहाँ पे डिज़ाइन करनी है। तो जितने भी मॉडल्स मुझे यहाँ पे मिले हैं मैं उन सभी मॉडल्स को सिलेक्ट करूँगी एंड राइट क्लिक करके आपको यहाँ पे उसे हाइड कर देना है। इसके बाद यहाँ पे जो जितने भी आपको रोड साइड एरिया दिख रहा है उन सभी एरिया को आप यहाँ पे कैप्चर करेंगे, या फिर हम बोल सकते हैं कि आप उन सभी एरिया को यहाँ पे ट्रेस करेंगे। तो यहाँ पे आपको चले जाना है, लाइन ले लीजिए या फिर रेक्टेंगल ले लीजिए। एक्सेस देख लीजिएगा कि परफेक्टली आपको यहाँ पे मिल रही है ना। एंड then आपको यहाँ पे ग्रीन एक्सेस के अलोंग इसे इस तरीके से कर देना है। यहीं पे हम इसे चूज़ करेंगे और यहाँ पे आपको इसे स्ट्रेट ले जाना है। तो ये कंप्लीट आपकी लाइन रहेगी। सेलेक्ट कर लीजिए लाइन को एंड यहाँ पे इस एरिया के अंदर भी हम इसकी कॉपी लेंगे, ठीक है। ये जो जितना भी आपको एरिया दिख रहा है यहाँ पे भी सिंपली आपको एल को प्रेस करना है लाइन कमांड के लिए, बिकॉज यहाँ पे हमें एक्सेस को चेंज करने की नीड है। तो पहले हम बाकी के एरिया के अंदर ड्रॉ करेंगे इसे। तो सेम तरीके से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे हम इसकी कॉपी लेंगे इस एरिया के अंदर एंड जो एरिया हमारा यहाँ पे एक्स्ट्रा उसे आप यहाँ से रिमूव कर देंगे। ये जो आपको एक्सेस दिख रही है आप इन लाइंस को यहाँ से रिमूव कर देंगे। एंड जहाँ पे आपको कर्व मिल रहा है, जैसे इस एरिया के अंदर आपको कर्व रहेगा तो आपको यहाँ पे आर्क को चूज़ करना है। आप ए को प्रेस करेंगे आर्क कमांड के लिए एंड इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर आपको यहाँ पे आर्क बना लेनी है। इरेजर ले लीजिए, इसको यहाँ से आप रिमूव कर देंगे।
इसके बाद प्लान को आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपको हाइड कर देना है। तो जितना भी एरिया आपको यहाँ पे दिख रहा है ये कम्प्लीटली हमारा रोड साइड एरिया रहेगा, इसे भी आपको थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए। देन हमें क्या करना है, इस एरिया को यहाँ पे क्लोज करना है। तो आप यहाँ पे एल को प्रेस करेंगे लाइन कमांड के लिए और कुछ इस तरीके से आप इस एरिया को यहाँ पे क्लोज करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस एरिया को कैप्चर करने के बाद मैं यहाँ पे इसे थोड़ा सा टॉप की तरफ मूव करूँगी एंड साथ में इसे भी आप सेलेक्ट कर लीजिए एंड यहाँ से आपको इसे मूव कर देना है। तो ये पूरा एरिया आपके इस पर्टिकुलर पोर्शन पे क्या होगा, ड्रॉप होगा, गिरेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सैंडबॉक्स टूल का यूज़ करूँगी एंड डेफिनेटली बिकॉज यहाँ पे टेरेन वगैरह भी रहेंगी तो आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से आपको चूज़ करना है Geolocation, यहाँ से आपको शो टेरेन के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जो टेरेन होगी वो यहाँ पे आपको विजिबल हो जाएगी, तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए, एम को प्रेस करेंगे और यहाँ से आप इस पोजीशन से इसे इस पोर्शन के अंदर यहाँ पे आप कॉपी कर देंगे। इसे यहाँ से आपको अनलॉक करना है। देन इस पूरे पोर्शन को आप यहाँ पे चूज़ करेंगे एंड देन हमें क्या करना है, यहाँ पे इस ऑप्शन का यूज़ करना है, दैट इज़ ड्रेप या फिर आप ड्रॉप का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इस प्लेन को सिलेक्ट करना है। जैसे आप यहाँ पे प्लेन को सिलेक्ट करते हैं तो देखिए जितने भी एजेस थे वो यहाँ पे आपको अलग अलग विजिबल हो गई हैं। इसको चाहे तो आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, राइट क्लिक करके अनलॉक कर लीजिए एंड देन आप यहाँ पे उसे डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद ये पोर्शन जितना भी रहेगा ये आपका अलग अलग विजिबल होगा। तो आपको सिंपली करना है कि इसका भी नीड नहीं रहेगा हमें, तो इसे हम यहाँ से डिलीट कर देंगे। एंड सिमिलरली आप इस पोर्शन के अंदर कर सकते हैं, बट यहाँ पे आपको टेरेन विजिबल नहीं हो रही है, दैट्स वाई मैंने यहाँ पे इसका यूज़ किया है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं इसे इस तरीके से। तो इधर आप एक अलग से रोड मटेरियल वगैरह यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं एंड बाकी पूरे पोर्शन के अंदर आप यहाँ पे डिफरेंट मटेरियल चूज़ कर सकते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पे विजिबल हो रहा है। यहाँ से आप ओल्ड में जाएंगे, यहाँ से आपको चूज़ करना है एसफॉल्ट, यहाँ से आप किसी भी रोड टेक्सचर को चूज़ कर लीजिए एंड सिंपली आपको इसे यहाँ पे अप्लाई कर देना है।
ठीक है, कुछ इस तरीके से एडिट टैब में जाएंगे, अनहाइड करेंगे सभी ऑब्जेक्ट्स को, सारे ऑब्जेक्ट्स जो रहेंगे वो आपके यहाँ पे अनहाइड हो जाएंगे। एंड बिकॉज ये अलग पोर्शन था हमारा, तो सिंपली करना क्या है, बिकॉज यहाँ पे देखिए कॉपी लिया था ना हमने, दैट्स वाई Geolocation ने इस पोजीशन के ऊपर टेरेन क्रिएट नहीं किया है। बट हम यहाँ पे सेम चीज़ कर सकते हैं, बी को प्रेस करना है, सिंपली आपको जो मटेरियल है उसे आपको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। ये जो दोनों ऑब्जेक्ट हैं इन्हें मैं सिलेक्ट करूँगी एंड डाउन साइड की तरफ मुझे इसे प्लेस कर देना है। एंड देन सिंपली जैसे आप यहाँ पे थ्री डी वेयर हाउस से बाकी कंपोनेंट्स को यूज़ करते हैं, कार को, ट्रीज वगैरह को, वो आप यहाँ पे सिंपली इसे प्लेस कर सकते हैं। सो uh, यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे डिफरेंट मॉडल्स को प्लेस कर लिए हैं। एंड राइट नाउ अभी हम यहाँ पे कुछ कार्स एंड ट्रीज़ को प्लेस करेंगे जो कि ईजिली आप थ्री डी वेयर हाउस से डाउनलोड कर सकते हैं। इनका भी नीड नहीं है तो मैं यहाँ से इन्हें रिमूव कर दूँगी। एंड वन बाय वन करके करना क्या है आपको, सिंपली जो कार है, ठीक है, अभी किसी भी तरीके के व्हीकल्स हो सकते हैं, बिकॉज स्ट्रीट हम यहाँ पे डिज़ाइन कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको व्हीकल्स वगैरह की ज़रूरत रहेगी। तो आपको करना क्या है, वन बाय वन करके यहाँ पे व्हीकल्स को ऐड करना है। ठीक है, इस तरीके से आप सेलेक्ट कर लीजिए एंड साइज़ के अकॉर्डिंग आपको इसे क्या कर देना है, मूव कर देना है। जैसे ये व्हीकल है, है ना, तो यहाँ पे आप वन बाय वन करके जितने भी व्हीकल्स होंगे उन्हें यहाँ पे आप अरेंज करेंगे। दिस वन, इसी तरीके से काफ़ी सारे मॉडल्स हैं, आप रिपीट कर सकते हैं, बट ट्राई कीजिए कि जितने मैक्सिमम आप यहाँ पे कंपोनेंट्स को इंसर्ट करा सकते हैं मॉडल में, उतने कंपोनेंट्स का आप यहाँ पे यूज़ करें।
इस तरीके से। एंड जैसे आपने यहाँ पे कार वगैरह को प्लेस किया है, सेम तरीके से आप यहाँ पे पीपल्स को प्लेस कर सकते हैं एंड कुछ जो ट्रीज़ वगैरह होते हैं उनका आप यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो अगर आप इमेजेस का यूज़ करते हैं तो भी काफ़ी ठीक है, अदरवाइज़ आप इसी तरीके के जो ट्रीज़ हैं उनका भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ट्रीज़ जो है वो थोड़े से अपर साइड के अंदर प्लेस है, तो आपको यहाँ पे इस तरीके से उन्हें सेलेक्ट कर लेना है।
तो सभी ट्रीज़ को सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ से जे एच एस बार बार का यूज़ कर सकते हैं, और जिसमें आप इस ऑप्शन का यहाँ पे यूज़ करेंगे that is drop at intersection. तो ये क्या कर देता है, ऑटोमेटिकली जो इंटरसेक्शन होगा वहाँ पे ट्रीज़ को ड्रॉप कर देगा। सिमिलरली आप यहाँ पे कार वगैरह को भी कर सकते हैं। एंड लास्टली आप क्या करेंगे, यहाँ पे जितना भी पोर्शन रहेगा आपका वहाँ पे आप इस तरीके से ट्रीज़ को एंड डिफरेंट टाइप के कार वगैरह को प्लेस कर सकते हैं। तो कुछ इस कंप्लीट तरीके से आप Google Earth सबसे पहले क्या करते हैं, मैप को इंपोर्ट करते हैं, देन कुछ मॉडल्स आप थ्री डी वेयर हाउस से जो कि डायरेक्टली आप कंपोनेंट ब्राउज़र से सर्च कर सकते हैं वहाँ से आप यूज़ करेंगे। एंड देन थर्डली हम क्या करना है, जो मॉडल्स हमारे पास अवेलेबल नहीं है उनके डमी मॉडल्स आप थ्री डी वेयर हाउस से ले सकते हैं या फिर आप उसे ईजिली बना सकते हैं। फोर्थ, हमें यहाँ पे डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट्स को प्लेस करना होता है और इन्हीं सभी स्टेप्स को कंप्लीट करने के बाद आप इजीली किसी भी तरह की स्ट्रीट जो रहेगी उसे आप यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। सो आई होप ये कंप्लीट वीडियो आप सभी के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको कोई भी कंसर्न है, कोई भी डाउट है तो आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। एंड अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिए। एंड अगर आप sketchup को प्रोफेशनली सीखना चाहते हैं तो कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप कंप्लीट कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं या इवन आप हमारे ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं। सो, इसी तरह की इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ जल्द ही मिलते हैं। Till then take care and good bye.